अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. इस वीडियो में आपको मैं capital smart city में जो ओवरसीज़ ईस्ट से लेके ओवरसीज़ सेंट्रल तक जो एक्सेस रोड है या सराउंडिंग में जो डेवलपमेंट हुई है, ये थोड़ी लेंथी वीडियो होगी, तो इसमें आपको मैं तमाम चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस ट्वेंटियथ ऑफ रमज़ान आज की डेट में क्या स्टेटस है ओवरसीज़ सेंट्रल में डेवलपमेंट का स्टेटस का, इसके अलावा ओवरसीज़ ईस्ट का मैं आपको वो सेपरेट वीडियो में बता दूंगा। तो इस वक्त हम गोल्फ कोर्स के साथ से गुजर रहे हैं और ये एरिया जाकर डायरेक्टली लीड करता है Executive Block से। Executive Block वन के अंदर से होते हुए ओवरसीज़ प्राइम में जा सकते हैं, जो एक ईजी और सिंपल एक्सेस रोड बनता है। ये भी रास्ता कच्चा है, ये गोल्फ कोर्स के साथ, तो जब ये कंप्लीट होगा तो डेफिनेटली इसके हवाले से मैं दोबारा एक डिटेल वीडियो बना दूंगा कि यहाँ पे क्या बनेगा। फॉर द टाइमिंग यहाँ पे इस रोड के साथ अच्छी बात यह है कि सामने एक और ब्रिज बन रहा है जो capital smart city का ओवरसीज़ प्राइम के साथ डायरेक्टली कनेक्ट करेगा और उसके साथ राइट साइड पे रेजिडेंशियल गोल्फ के golf course facing apartment building आएंगी और उसके साथ इसके अलावा चार मरला कमर्शियल और आठ मरला कमर्शियल की एक मार्केट भी वहाँ पे बनाई जाएगी, जो बिल्कुल ओवरसीज़ प्राइम की बैक साइड ब्लॉक एफ की बैक साइड बनती है गोल्फ कोर्स फेसिंग। और जहाँ तक बात है इस ब्रिज की, ये थर्ड ब्रिज एक्सेस ब्रिज है। इससे पहले दो ब्रिजेस बनाए जा चुके हैं। एक ब्रिज की जो लेंथ है दैट इज़ 450 रनिंग फीट और एक ब्रिज की जो लेंथ है दैट इज़ 750 रनिंग फीट। अब ये दो जो ब्रिजेस हैं दोनों अपनी जगह पे कंप्लीट हो चुके हैं और दोनों ब्रिजेस में एक्सेस रोड वन पे, एक्सेस रोड टू पे ब्रिजेस कंप्लीट हैं, लेकिन उसके साथ जो बाकी डेवलपमेंट का काम है वो अभी तक इन प्रोसेस है, यानी कि मेन रोड की एक्सेस डायरेक्टली ब्रिज तक अभी तक कंप्लीट नहीं हुई। इस ब्रिज के हवाले से एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि ये ब्रिज कनेक्ट करेगा ओवरसीज़ प्राइम को ओवरसीज़ ईस्ट के साथ प्लस गोल्फ कोर्स के साथ। मेरे राइट साइड पर जो एरिया आपको नजर आ रही है सारा गोल्फ कोर्स के प्रीमिसेस हैं और गोल्फ कोर्स के प्रीमिसेस में एज पर सोसाइटी ऑफिशियल्स 2022 के एंड तक नाइन होल्स जो हैं आउट ऑफ 18 होल्स ऑपरेशनल हो जाएंगे और यहाँ पे गोल्फ कोर्स की जो प्रॉपरली एक कम्युनिटी होती है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो कोई भी प्रोजेक्ट हम देखें, अगर नियर फ्यूचर में देखें या पिछले दस बारह साल पंद्रह साल में देखें Islamabad रावलपिंडी की मार्केट में, तो आपको ऐसा प्रोजेक्ट नहीं मिलेगा। मेरे राइट साइड पे इस वक्त आपको गोल्फ कोर्स की जो बाउंड्री वॉल है जिस पे उन्होंने प्रॉपर्ली ताला लगा के इसको लॉक कर दिया है, प्लस जो यहाँ पे लाइट्स लगनी है गोल्फ कोर्स की उनको भी इनिशियल तौर पे प्रॉपर्ली स्टार्ट कर दिया गया है। अभी कुछ लाइट्स हैं जो मेरे ख्याल में ऑपरेशनल हो जाएंगी, होगी होंगी और कुछ लाइट्स हैं जो भी रहती हैं। ये ओवरऑल जो फ्लड लाइट्स होती हैं जो गोल्फ कोर्स के लिए होती हैं वो लाइट्स हैं, स्ट्रीट लाइट्स नहीं हैं। इसके अलावा अगर बात करें हम गोल्फ कोर्स की, तो गोल्फ कोर्स के आउट ऑफ एटीन होल्स नाइन होल्स जो हैं वो बाय द एंड ऑफ 2022 तैयार हो जाएंगे। और इस वक्त हम किसी भी सोसाइटी की बात करें पिछले दस से पंद्रह साल में, तो आपको रावलपिंडी Islamabad के डोमेन में ऐसी सोसाइटीज़ नज़र नहीं आएंगी कि जिन्होंने तीन चार साल के डोमेन में लॉन्च हुई हों और इतने बड़े मैसिव स्केल पर डेवलपमेंट की हो। यानी मैसिव स्केल पर डेवलपमेंट से मुराद ये है कि यहाँ पे पार्क्स भी बनाए हैं, यहाँ पे मस्जिद भी बनी है, यहाँ पे स्कूल भी बना है, यहाँ पे कमर्शियल बिल्डिंग भी बनी है, यहाँ पे गोल्फ कोर्स भी बना है, रेजिडेंशियल अपार्टमेंट भी बने हैं, कमर्शियल बिल्डिंग के लिए प्लॉट्स भी रेडी हैं। और इसके अलावा जो बाकी कम्युनिटीज़ होती हैं ये अगले तीन से चार साल के टाइम फ्रेम में रावलपिंडी Islamabad के डोमेन में। तो इस वक्त जो smart city का ऑफिशियली गूगल अर्थ पे हम एरिया टैली कर सकते हैं कितना एरिया डेवलप हुआ है, दैट इज़ अराउंड thirty four thousand two hundred twenty four kanal.
यानी चौंतीस हज़ार दो सौ चौबीस कनाल एरिया वो है जो पिछले तीन साल में smart city ऑफिशियली ज़मीन पे डिलीवर कर चुका है, यानी इसकी ब्राउनिंग वगैरह कर चुका है, बाकी डेवलपमेंट वहाँ पे हो रही है। जहाँ तक बात है कि ओवरऑल प्रोजेक्ट साइज़ की, तो ओवरऑल जो प्रोजेक्ट साइज़ है वो बनता है आपका एक लाख पचास हज़ार कनाल का। तो अभी आने वाले आठ दस सालों में यहाँ पे smart city के अंदर ज़ाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा चेंजेस आएंगी। तो अगर आपने इन्वेस्टमेंट smart city में की हुई है तो definitely I would recommend you कि अपनी इन्वेस्टमेंट को होल्ड करें। मैं आमतौर पे जो भी वीडियोस बनाता हूँ उसमें मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप प्लॉट को सेल करें। जैसे रिसेंटली ओवरसीज़ ईस्ट का, ओवरसीज़ प्राइम का और Overseas Central का बहुत ज़्यादा बूम आया था मार्केट में, तो मैंने उस वक्त भी मेंबर्स को कहा था कि आप अपने प्लॉट्स को होल्ड करें, इन्होंने मज़ीद मैच्योर होना है, क्योंकि इस प्रोडक्ट की जो असल वैल्यू है वो स्टार्ट ही होनी है इंटरचेंज के बाद। इंटरचेंज ये एक्सपेक्टेड है कि जून के फर्स्ट वीक तक इसकी कंस्ट्रक्शन या ऐसी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हो जाएगी, काम का आगाज़ हो जाएगा। एक दफ़ा इंटरचेंज के काम का आगाज़ हो गया, smart city को डायरेक्ट एक्सेस मिल गई from the main M two motorway. उसके बाद smart city का किसी भी सोसाइटी से आप कंपैरिजन कर सकते हैं, रावलपिंडी Islamabad के अलावा पाकिस्तान में, यानी कि कोई भी जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उनसे कंपैरिजन कर सकते हैं। जो मेन चीज़ें हैं इस प्रोजेक्ट कंपैरिजन करने की, सबसे बड़ी बात है कि आपके पास ज़मीन मौजूद है, यानी कि अगर आप चौंतीस हज़ार आज की ज़मीन में डेवलप, आज की रेट में डेवलप कर चुके हैं Islamabad रावलपिंडी के डोमेन में, तो आप इमेजिन करें कि जो आप गूगल अर्थ पे तमाम सोसाइटीज़ का डाटा मौजूद है, आप गूगल अर्थ सिस्टम पे टैली कर लें कि पिछले दस साल में रावलपिंडी Islamabad में जितनी भी सोसाइटीज़ आई हैं, क्या ब्लू वर्ल्ड सिटी, क्या पार्क व्यू सिटी, क्या नोवा सिटी, क्या किसी सोसाइटी का नाम ले लें, गुलबर्ग ग्रीन्स, डी एच ए, तमाम सोसाइटीज़ अगर आप गूगल अर्थ पे एरिया टैली करें कि उन्होंने पिछले दस साल में कितना एरिया टैली डेवलप किया है, तो टोटल एरिया जो बनता है वो तकरीबन सोलह हज़ार समथिंग कनाल बनता है। मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी तो उसमें मैंने ये चीज़ें एक्सप्लेन की थी। अब smart city अकेला इंडिविजुअली तकरीबन चौंतीस हज़ार दो सौ चौबीस कनाल एरिया वो है जो लास्ट नवंबर की इमेजेस हैं गूगल पे, उसके मुताबिक इस वक्त ज़मीन पर डिलीवर कर चुका है, ऑन ग्राउंड डेवलप कर चुका है। तो जो फ्यूचर में एडवांटेज होगा इंटरचेंज के बाद कि यहाँ पे अगर आपके पास तीन मरला का प्लॉट भी है तो आप उसे बहुत ही अच्छे प्रॉफिट पर सेल कर सकते हैं आपकी, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आज की डेट में जो है वो बहुत नॉमिनल है, यानी बहुत छोटा नंबर इन्वेस्ट हो आपको सोलह लाख रुपए का साढ़े तीन मरला का प्लॉट मिलता है। अगर आप फ्यूचर में देखें, उसकी लोकेशन देखें आप, जो हार्मी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट है कि एक साइड पे आपको पूरी खैरी मूरत रेंज यानी पूरे पहाड़ों का व्यू मिलता है और एक साइड से आपको डैम का व्यू मिलता है यानी चहान डैम का व्यू मिलता है। तो इन एनी केस आपको बहुत ज़्यादा अच्छा एक व्यू बनता है आपके प्लॉट से। अगर आप साढ़े तीन मरला का प्लॉट भी अफोर्ड करते हैं capital smart city में तो I would recommend you to buy, because आपको लॉन्ग टर्म में जाकर जब smart city का इंटरचेंज मोटरवे पे ऑपरेशनल होगा तो यहाँ पे कोई भी प्रॉपर्टी आपको एटलीस्ट सिक्स सेवन मिलियन से नीचे नहीं मिलेगी। आज की डेट में प्राइसेस बड़ी नॉमिनल है क्योंकि अभी smart city को एन ओ सीज तमाम मौजूद हैं, लेकिन अभी तक smart city का इंटरचेंज स्टार्ट नहीं हुआ। जून के बाद आप ये बात, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ डेफिनेटली वो ऑन रिकॉर्ड होती है, यूट्यूब पर लोग देखते हैं तो वो एक डेट के साथ अपलोड होती है, कोई बंदा भी उसको डिनाई नहीं कर सकता। मैं ये आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ in the last week of April के जून ऑनवर्ड्स यहाँ पे आपकी प्राइसेस, जो प्लॉट की प्राइसेस होंगे ये मे बी डबल या उससे ज़्यादा एक्सटेंड करे, क्योंकि अगर एक दफ़ा इंटरचेंज की ग्राउंड ब्रेकिंग हो गई तो कोई भी ऐसी सोसाइटी नहीं है जिसके मुकाबले में आती है। जो मैं पहले बता चुका हूँ कि आपके पास चौंतीस हज़ार ज़मीन डिलीवर्ड है, चौंतीस हज़ार कनाल ज़मीन डिलीवर्ड है। इसके अलावा आपके पास तमाम अमेनिटीज़ मौजूद हैं, अपनी मशीनरी आपकी इन हाउस है, मोटरवे पे आपका इंटरचेंज हो, आपके पास डेढ़ लाख कनाल आपका लैंड प्रोक्योरमेंट के लिए डेली बेसिस पे काम हो रहा हो, उसमें मजीद एडिशन हो रही हो। तो ये तमाम चीज़ें अगर आप राउंड ऑफ करें तो आपको जो एक लमसम एक एक डिजिट मिलते हैं ना, वो मिलता है कि एक ग्रुप तगड़ा है, यानी उस ग्रुप ने डिलीवर करना है फ्यूचर में, और उसकी हर लिहाज से जो कमिटमेंट है प्रोजेक्ट के साथ वो बहुत ज़्यादा है। smart city याद रहे कि एच आर एल का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, यानी कि आने वाले दिनों में, आने वाले दहाइयों में या जो भी टाइम आएगा, जब एच आर एल कोई प्रोजेक्ट डिलीवर करेगा तो उसका कंपैरिजन जो होगा वो capital smart city से होगा, क्योंकि पहला प्रोजेक्ट डिलीवर किया जो एच आर एल का अपना प्रोजेक्ट है। यानी कि पहले एच आर एल ने प्रोजेक्ट लाजमी डिलीवर किए हैं, बट वो प्रोजेक्ट ओनरशिप में होते थे डिफरेंट एंटिटीज़ के, D H A, Bahria, D H A owned by Army Welfare Trust A W T, और इसके बाद बहरिया ओन्ड बाय मलिक रियाज। बहरिया की जो एक बहुत बड़ा ब्रांड बनाया तो उसमें डेफिनेटली एच आर एल का रोल था, लेकिन अपने ब्रांड के तौर पे अभी इस वक्त एच आर एल मार्केट में एंटर हुआ है। तो ये प्रोजेक्ट जो होगा बेसिकली ये इंसिग्निया होगा, यानी कि एक लाइटनिंग बीकन होगा कि यहाँ से आगे smart city जो है वो फ्यूचर में डिलीवर करने के लिए क्या अहमियत रखता है या क्या अहलियत रखता है। तो ये आप कह लें कि टेस्टर होगा प्रोजेक्ट बेसिकली। तो इस वक्त मैं बेसिकली स्टार्ट किया था मैंने गोल्फ कोर्स की साइड से, और अभी हम आ गए ओवरसीज़ सेंट्रल की मेन एक्सेस रोड पे, जिस रोड का भी आपने वीडियो में देखा है जब मैं बात कर रहा था, तो आपने उस रोड की लेफ्ट साइड पे देखा वो Executive Block बी है। Executive Block के बारे में smart city को यहाँ थोड़ा क्रिटिसिज्म बनता है कि Executive Block की सबसे स्लो डेवलपमेंट, जितने आपने चीज़ें अब तक डेवलप की हैं, स्टार्ट किया है, इनिशियली फेज़ में आपने ओवरसीज़ ईस्ट लॉन्च किया तो ओवरसीज़ को बहुत ही शानदार कलील मुद्दत में डेवलप किया, नो डाउट। उसके बाद ओवरसीज़ प्राइम, ओवरसीज़ आपने सबसे पहले Executive Block को लॉन्च किया, जनरल ब्लॉक को, Executive Block के बाद overseas block आया, उसके बाद ओवरसीज़ प्राइम आया, हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट आया, Overseas Central आया। Executive Block जो पहला ब्लॉक था वो सबसे लेफ्ट ओवर रह गया, और जो बाकी second, third, fourth, fifth number पे चीज़ें लॉन्च हुई उनको डेफिनेटली ज़्यादा एडवांटेज मिल गया। तो ये Executive Block के जो मेंबर हैं डेफिनेटली वो भी बहुत ज़्यादा इस बात पे नाला हैं कि उनके उन्होंने सबसे पहले smart city पर ट्रस्ट किया, जब मार्केट में कोई एच आर एल को तो जानते थे लोग, लेकिन कोई smart city के नाम से वाकिफ़ नहीं था। अब तो smart city डेफिनेटली एक ब्रांड है। आप आप लाहौर में कमर्शियल के रेट देख लें, Islamabad में देख लें, आपको ऑटोमेटिक फीलिंग आ जाती है यार क्या प्रोडक्ट की वैल्यू क्या है। और इस डेट तक smart city के डेफिनेटली उन मेंबर्स के लिए जिन्होंने इनिशियल इन्वेस्टमेंट की, तो उन मेंबर्स के लिए उनका गिला जायज़ है कि उनकी इन्वेस्टमेंट या तो उनको ऐसी जगह पे शिफ्ट कर दें ओवरसीज़ ईस्ट में या Overseas Central में या ओवरसीज़ प्राइम में कि जहाँ पे प्लॉट डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। याद है कि उनको डेवलप और पोजेशनेबल प्लॉट ही ऑफर किए जाने चाहिए, क्योंकि उन्होंने दो हज़ार सत्रह में smart city पर ट्रस्ट किया था जब smart city कोई भी नहीं जानता था। इनिशियल फेज़ में अगर उन्होंने अर्ली स्टेज पे smart city के अंदर इन्वेस्टमेंट की थी तो डेफिनेटली वो अच्छा रिटर्न भी डिजर्व करते हैं, उनका राइट है। एक अच्छी जो अभी मैं बात कर रहा था Executive Block की, तो मैंने एक चीज़ नोटिस की है वो ये कि जो एक्सेस रोड वन से आगे ब्रिज से आगे रोड कंटिन्यू करेगा, उस ब्रिज के लिए प्रॉपरली कॉम्पैक्शन का काम हो गया और ये आगे जाके 400 फुट रोड से मैचिंग वाला जो काम है मुकम्मल हो गया है। यानी कि इसके ऊपर बस अब जितनी कॉम्पैक्शन करेंगे, मिट्टी वगैरह डल गई है, अभी जाकर कॉम्पैक्शन का काम है। उसके अलावा चार जो इसका एसफाल्ट होगा, जो जो भी इसकी ब्लैक टॉप होगा, तो उसके बारे में मैं बाद में वीडियोस बना दूंगा। लेकिन ये एक अच्छी बात है कि यहाँ पर डायरेक्ट एक्सेस कंप्लीट हो गई है। यानी कि अगर लेट से काउंट कीजिए अगला महीने, चार महीने या छः महीने में रोड बन जाता है तो आप चक्री रोड से डायरेक्टली एंट्रेंस लेके ओवरसीज़ प्राइम से, प्राइम के एंट्रेंस लेके आप डायरेक्टली Overseas सेंट्रल तक 400 फीट रोड तक आ सकते हैं। तो बड़ी ईजी एक्सेस होगी जगह की, ऐसा कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं होगी। इस वक्त हम गुजर रहे हैं जी Overseas सेंट्रल के जो 400 फीट रोड है। इस वक्त मैं ब्लॉक जी और ब्लॉक एच कह लें, जो दस मरला के ब्लॉक हैं, मैं अगर गलत नाम नहीं ले रहा तो ब्लॉक जी और एच ही है मेरे ख्याल में, आ, मुझे क्योंकि ऑरली ऐसे याद नहीं है मैम, लेकिन ब्लॉक जी और ब्लॉक एच दस मरला के जो रोड के लेफ्ट साइड पे हैं 400 फुट रोड के, तो उस साइड पे अभी हम दूसरी साइड पे जाएंगे और उसके बाद में जो स्टार्ट में रोड यानी कि जितने ब्लॉक्स आते हैं जहाँ तक मैं एक्सेस ले सकता हूँ। आज मैं फोर बाई फोर गाड़ी पे आया था, रीज़न इसकी जो Overseas सेंट्रल में मैं लास्ट टाइम जब आया था तो मैं प्रॉपरली एक्सेस नहीं ले पाया था डिफरेंट ब्लॉक्स की ना, तो कुछ जगह पे आपको एहसास होता है यार यहाँ पर लैंड है नहीं है, तो डिफरेंट लोग सवाल करते हैं कि कौन सी पॉकेट्स में लैंड मौजूद है। अब उसका मसला है कि जहाँ से मैंने मैप को गूगल अर्थ पर रख के टैली करना होता है तो वो मैप जो गूगल अर्थ पर अभी तक अपडेट नहीं हुआ, यानी आपको लैंड का एक्यूरेट आइडिया नहीं मिल सकता क्योंकि नवंबर की अपडेट है गूगल अर्थ लोकेशन पे, तो आप उसको टैली नहीं कर सकते। जब वो इंशाल्लाह अपडेट होगा तो मैं प्रॉपरली स्ट्रीट वाइज बता दूंगा कि कौन सा एरिया ऐसा है जो जिसकी लैंड प्रोक्योर्ड है, डेवलपमेंट हो गई है या जो भी बात बनती है। मेरे लेफ्ट साइड पे जो इस वक्त रोड है ये 400 फुट का मेन रोड है और राइट साइड पे जो ब्लॉक आता है ब्लॉक एफ आता है। ब्लॉक एफ का ये कुछ पार्ट इनिशियली है जो ब्राउनिंग हुई है और बाकी जो आगे वाला पार्ट बनता है उसको वैसे का वैसे रॉ लैंड रखी गई है। तो यहाँ तो डेफिनेटली एक क्लियर पिक्चर है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ लैंड जो है, कुछ पॉकेट्स ऐसी हैं लैंड की जो सोसाइटी के पास अवेलेबल नहीं है आज की डेट में, यानी कि रमज़ान ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी टू में आज की डेट में यहाँ पे ब्लॉक एफ की कुछ पॉकेट्स ऐसी हैं जो नहीं डिलीवर्ड, नहीं लैंड ओन, क्योंकि उस पर प्रॉपरली नज़र आ रहा है कि वहाँ पे खेत वगैरह हैं और कुछ पार्ट ऐसा जो मतलब आप कह लेंगे सेवेंटी एटी परसेंट पार्ट ऐसा है जो ऑलरेडी क्लियर्ड है। अब आगे चलते हैं जी, आगे जाके लेफ्ट साइड पे 400 फुट रोड और आगे ब्लॉक एफ के बिल्कुल बैक साइड पे ब्लॉक, अभी मैं क्रॉस करूँगा रोड। अब ये जो अंदर से एक रोड गुजरा है ये एक मैं आपको दिखाता हूँ पास से, ये पीछे एक गाँव है राजड़, उसका कनेक्टिविटी रोड है। अब बहुत सारे लोग इस रोड के बारे में, मैंने एक वीडियो बनाई थी 400 फीट रोड की, तो बहुत सारे लोगों ने सवाल किया था कि ये रोड क्या अपनी जगह मौजूद रहेगा या इसको सोसाइटी की तरफ से ख़त्म कर दिया जाएगा। तो द आंसर इज़ ये रोड अपनी जगह पे ही मौजूद रहेगा। सोसाइटी की तरफ से रोड को ख़त्म करने की जो कानून कानूनन इजाज़त है वो नहीं है। सोसाइटी कोई भी पब्लिक रोड है उसको ख़त्म नहीं कर सकती, बेशक वो उससे बड़ा रोड बनाने का भी कमिटमेंट करे, क्योंकि वो गवर्नमेंट ओन्ड लैंड होती है, तो आप गवर्नमेंट की लैंड पे कंस्ट्रक्शन या कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते। तो फ्यूचर में जाके जब सोसाइटी इसको 400 फीट रोड को बनाएगी, प्रॉपरली डेवलप करेगी, तो ज़ाहिर सी बात है इसमें कुछ चीज़ें ऐड होना हो जाएंगी और मेरा ख्याल है इसमें इसको रास्ता निकाल दिया जाएगा जो पीछे गांव की तरफ चला जाएगा, जहाँ से लोकल जो हों वो अपने घर तक जा सकें और बाकी जो smart city के मेंबर्स हों उनकी भी प्राइवेसी किसी हद तक डिस्टर्ब ना हो।
अब जी मैं इस रोड की दूसरी तरफ चलता हूँ। ये जो अभी इस वाली साइड पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये पहले जो स्ट्रीट व्यू की पहली है फुटेज, इससे पहले मैं दूसरी वीडियोस बना चुका हूँ, स्ट्रीट व्यू की पहली फुटेज है। अब आगे जो पब्लिक रोड की दूसरी साइड पे ये वाला एरिया जब पास्ट में यहाँ पे अगर आपने वीडियोस रिकॉर्ड पे होंगी, यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा वीडियोस पड़ी होंगी, Makaan Solutions के चैनल पे बहुत ज़्यादा वीडियोस पड़ी होंगी उस एरिया की। ये पहले बिल्कुल रॉ लैंड थी, बंजर लैंड। इसके मतलब जिस तरह की आपको वो दूर तक ग्रीनरी नज़र आ रही है, वो आपको कुछ जंगल नज़र आ रहा है, इस तरह का एरिया था सारा। और अब इसकी ब्राउनिंग, मैं ड्रोन की फुटेजेस भी अटैच कर दूंगा बीच में। अब इसकी ब्राउनिंग जो है उसका स्टेटस कुछ यूँ है कि तकरीबन ज़्यादा नहीं तो twenty twenty five percent area ऐसा है जो अभी आपको फिजिकल ब्राउनिंग नज़र आती है, यानी कि आप गाड़ी पे प्रॉपरली एक्सेस लेके यहाँ पे आ सकते हैं। आपको मैं आसान अल्फाज के लिए कह दूँ कि ऐसा एरिया नहीं है जैसे आज से तीन महीने या दो महीने पहले तक स्मार्ट सिटी में ओवरसीज़ सेंट्रल को लॉन्च किया गया था दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस के एंड पे, और दो हज़ार उन्नीस के एंड पे लॉन्च होने वाले ब्लॉक में दो हज़ार बाईस जनवरी तक किसी की एक्सेस पॉसिबल नहीं थी। अभी एक्सेस पॉसिबल हुई है, थोड़ा सा डिले हुआ है, बीच में कोविड आया और बहुत सारी चीज़ें हुई, लेकिन इन एनी केस आज की डेट में अगर आप ओवरसीज़ सेंट्रल में आना चाहें अपनी गाड़ी पे तो आप इजीली एक्सेस ले सकते हैं। अगर आप मैप को स्टडी करने से आपको थोड़ा वाकिफ़ हैं तो आप मैप पे स्टडी करके प्रॉपरली जो आपके प्लॉट की लोकेशन है वहाँ भी एक्सेस ले सकते हैं। अभी मैं जाऊँगा यहाँ से मोटरवे वाली साइड पे, जो हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट है और बाकी जो ओवरसीज़ सेंट्रल में बाकी चीज़ें हैं उसके हवाले से आपको मैं एक्सप्लेन करूँगा ताकि आपको काफ़ी हद तक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि आज की डेट में ऑन ग्राउंड क्या डिटेल्स हैं। इस वक्त रमज़ान है तो डेफिनेटली मैं बाहर निकल के पॉइंट टू पॉइंट रिकॉर्ड नहीं कर सकता। मैंने सोचा काफ़ी टाइम से वीडियोस नहीं बनी थी तो मैं एक समराइज वीडियो बना दूं इस पूरे एरिया की कि आप काफ़ी हद तक आइडियाज़ ले सकें। बाकी मैं ड्रोन की फुटेज डेफिनेटली बीच में ऐड करूंगा ताकि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि आज की डेट में स्मार्ट सिटी में डेवलपमेंट का स्टेटस कहाँ स्टैंड करता है। ये फोर हंड्रेड फीट है रोड, इस पॉइंट तक आके आगे तक रोड जाता है, लेकिन हम यहाँ से दूसरी तरफ एक्सेस लेते हैं। अब मैं जिस ब्लॉक की तरफ एंटर हो रहा हूँ ये बी ब्लॉक, ई ब्लॉक का, सॉरी ये ई ब्लॉक का पार्शल पार्ट बनेगा। तो आपको जो भी लैंड यहाँ से नज़र आएगी तकरीबन अगले दो से तीन मिनट तक वो ई ब्लॉक की लैंड होगी, यानी कि ये कुछ आपको एरिया डेवलप नज़र आएगा, कुछ ब्राउन हुआ नज़र आएगा, कुछ ये खाली पहाड़ नज़र आएंगे सामने, जिनको लगता है कि शायद ये साल डेढ़ साल से पहले ख़त्म नहीं किए जा सकते। लेट्स सी सोसाइटीज़ पे कैसे डेवलपमेंट करती है। लेकिन ये अगर आप चार सौ फीट रोड के रोड में आइडिया लगाएँ तो आपको ई ब्लॉक की तरफ से जहाँ से एक रास्ता मिलता है, रास्ता अगर ये परमानेंट तो नहीं है, ये जाके ख़त्म हो जाएगा फ्यूचर में, सोसाइटी की तरफ से ऐसे प्रॉपरली लेआउट के मुताबिक डेवलपमेंट की जाएगी। अभी ई ब्लॉक में अगर जाते हैं आगे तो ई ब्लॉक की लैंड आप देख सकते हैं कि ई ब्लॉक में कुछ पार्ट ऐसा है जो डिप्रेशन तो नहीं कह सकते, लेकिन थोड़ा सा ग्राउंड लेवल से नीचे है, और इस पार्ट भी काफ़ी ज़्यादा मतलब आप कह लेंगे सख्त ज़मीन है इस जगह की भी। और तकरीबन सेवेंटी परसेंट लैंड ऐसी है ई ब्लॉक की जो एलिवेटेड है, जो बहुत ज़्यादा एलिवेटेड है। यानी आप राइट साइड पे अगर आपको पहाड़ नज़र आ रहे हों और लेफ्ट साइड आपको पहाड़ नज़र आ रहे हो तो ये सारा एरिया जो बनता है ये बहुत ज़्यादा एलिवेटेड है। इन सोसाइटी को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कटिंग करनी पड़ेगी, यहाँ पे एरिया फिलिंग वाला नहीं होगा। ओवरसीज़ सेंट्रल को जब देखते थे लोग तो कहते हैं यार यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होगी। अब डिप्रेशन को फिलिंग करने का सोसाइटी के पास ऑप्शन ही मौजूद नहीं है, यानी कि अगर डिप्रेशन को फिल करना है तो आपको एक लाख कनाल ज़मीन और ख़रीदनी पड़ेगी, वो सारी ज़मीन आप खुदाई करके इसको फिल करेंगे। तो सोसाइटी हमेशा कटिंग वाले काम पे जाती है। तो ओवरसीज़ सेंट्रल में आपको जितना एरिया नज़र आएगा अभी इसकी कटिंग होना बाकी है। अभी सामने वाली साइड पे भी मैंने थ्री वीक्स पहले जो प्रॉपरली साइट पे आया था तो यहाँ पे एक्सेस रोड इस तरह से ईजी एक्सेस नहीं थी ओवरसीज़ सेंट्रल के अंदर। आज की डेट में आप प्रॉपरली ईजी एक्सेस ले सकते हैं ओवरसीज़ सेंट्रल में, कोई ऐसा डिफिकल्टी नहीं है। I guess यहाँ तक जो प्रीमिसेस बनती हैं ओवरसीज़ सेंट्रल की ब्लॉक ई की बनती हैं, इसकी बैक साइड पे ब्लॉक सी और ब्लॉक डी जो है पार्शल, यानी कि लेफ्ट साइड अगर जाएँ तो ब्लॉक सी है, राइट साइड अगर जाएँ, ये बीच में खैर वो मिनी मार्केट और वो जो इस तरह एरिया है वो वाली स्पेस आ जाती है, और बैक साइड पर अगर जाएँ तो आपको ब्लॉक ए बी सी यानी कि सी ब्लॉक और डी ब्लॉक का जो एक जंक्शन पॉइंट है वो मिलता है। अभी आगे जाके ब्लॉक ए तक देखते हैं। बेसिकली अभी रिंग रोड देखने जा रहा हूँ जो जिस पे आठ मरला कमर्शियल जो हैं जो सोसाइटी की तरफ से अभी बैलेट हुए हैं। चार सौ फीट रोड के जो कमर्शियल हैं सोसाइटी ने वो मोस्टली जो कमर्शियल हैं उनको होल्ड किया हुआ है। बहुत ज़्यादा कमर्शियल उनमें से ऐसे हैं जो कुछ मेंबर जिनका पहले एल ब्लॉक में प्लॉट था चार सौ फीट रोड पे, उनको कुछ वहाँ पे शिफ्टिंग मिली है। बाकी तमाम मेंबर्स जो हैं उनको वहाँ पे एज सच कोई शिफ्टिंग नहीं मिली चार सौ फीट रोड पे। बाकी जो एक सौ अस्सी फुट रोड वाले प्लॉट्स हैं वो आठ वाला कमर्शियल प्लॉट्स मेन प्लॉट्स थे। तो मैं ट्राई करता हूँ कि वहाँ तक जाकर आपको वो डेवलपमेंट दिखाऊँ कि इस वक्त वहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। अभी जो लैंड आपको जितनी नज़र आ रही है ये ओवरसीज़, अभी मैं इनफैक्ट ब्लॉक सी की तरफ जा रहा हूँ और ब्लॉक सी के साथ ही सारी आपको लैंड का आइडिया हो जाएगा कि ओवरऑल कैसी लैंड है यहाँ की। अभी देखते हैं यहाँ से आगे, यहाँ से रास्ता होगा आगे, इसमें हमने लेफ्ट साइड से एक रास्ता, राइट साइड से एक रास्ता मौजूद है। लेट्स सी. एक तो डिफिकल्ट मसला ये है कि जब आप इस तरह <laughs> वीडियोस बनाते हैं तो रास्ते का आपको बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि आगे रास्ता मिलेगा कि नहीं, लेकिन एनी केस यहाँ से आई थिंक रास्ता बना हुआ है। लास्ट टाइम जब मैं आया था तो उस तरफ सामने वाली साइड से रास्ता था, अब इस दफ़ा उस साइड से बंद किया हुआ है और इस साइड से एक प्रॉपर एक्सेस मिली हुई है जो आगे ब्लॉक ए बी सी तक जाएगी। तो वहाँ से मोटरवे का भी एक्सेस नज़र आता है प्रॉपरली, आपको जहाँ पे इंटरचेंज बनना है वो नज़र भी आता है, न्यू टेक एरिया भी नज़र आता है और तमाम जब जितनी बाकी प्रीमिसेस यहाँ पे सोसाइटी पर डेवलपमेंट कर रही है वो सारे एरिया तक आप एक्सेस ले सकते हैं वाया दिस रोड. अगर हम देखें इस एरिया की डेवलपमेंट तो बहुत सारी लैंड ऐसी है जो अभी ग्रीन ही है, यानी कि लैंड ओन ज़रूर है क्योंकि उसके ऊपर एफ डी एच के रूम नज़र आ रहे हैं, लेकिन उसको डेवलप नहीं किया जा रहा है। ओवरसीज सेंट्रल में एक आई थिंक मशीनरी का स्पॉट है कोई, यहाँ पे मशीनरी कुछ पार्कड है, I guess around nine ten eleven, ग्यारह के टोटल नंबर है यहाँ पे जो यहाँ मशीन्स पार्क हुई हैं। आई थिंक ये क्रशिंग प्लांट यहाँ पे बनेगा, जो बाकी यहाँ पे रोड्स या इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे बिछाया जाएगा वो इस रोड की मदद से किया जाएगा। अब आगे चलते हैं जी।
Overseas central I guess सबसे बड़ा ब्लॉक है यहाँ पे। ओवरसीज़ प्राइम, ओवरसीज़ ईस्ट और हार्मनी पार्क ईस्ट को मिला लें अगर तो शायद एक ब्लॉक बने ओवरसीज़ सेंट्रल, इतना बड़ा ब्लॉक है। अब इस सोसाइटी ने इसके जो अंदर ऐड कर दिया दूसरा ब्लॉक भी जिसका नाम है हार्मनी पार्क ब्लॉक। तो I guess Eid के फ़ौरन बाद जब न्यू मैप लॉन्च होगा तो उसमें आइडिया हो जाएगा कि वो किस तरफ ऐड किया जाता है। बट ओवरऑल जो भी ओवरसीज़ सेंट्रल है वो कंबाइन अगर कर लें ओवरसीज़ प्राइम को, ओवरसीज़ ईस्ट को, हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट को, तो तमाम के इक्वल एक ब्लॉक जो बनता है that is overseas central block. अच्छा, अभी हम ओवरसीज़ सेंट्रल में एक और पॉइंट पे आ गए जहाँ पे स्मार्ट की तरफ से प्रॉपर एंटीनाज वगैरह इंस्टॉल किए गए हैं। ओके, यस, वो सामने रिंग रोड है, मैं आपको उस पर ले जाता हूँ। जो आर वन रोड, जो आर वन रोड स्टार्ट होती है ओवरसीज़ ईस्ट से, उसके बाद वो गोल्फ कोर्स की बैक साइड से घूमते हुए ओवरसीज़ सॉरी एग्जीक्यूटिव वन में, एग्जीक्यूटिव वन से फिर आगे वो 400 फुट रोड से कनेक्ट होकर फिर आगे आती है ओवरसीज़ सेंट्रल में, और ओवरसीज़ सेंट्रल के पूरा ऊपर से घूमते हुए ये आगे जाती है जहाँ पे आगे आपका गेट प्रिंसिंक्ट और इसके अलावा जो बाकी फ्यूचर में आने वाले प्रोजेक्ट्स होंगे जो सोसाइटी ने लैंड रिजर्व की हुई है इंटरचेंज की, अगर आप इंटरचेंज से उतर रहे हैं तो आपकी जो लेफ्ट साइड वाली प्रीमिसेस जितनी होंगी ये उस एरिया को जाकर कनेक्ट करेगी। तो ये एक रोड ऐसी होगी जिस रोड का मैं अभी आपको विजिट करवाऊंगा। ये रोड बेसिकली पूरे स्मार्ट सिटी की जो पूरी कम्युनिटी होगी उसके इर्द गिर्द इस रोड का रूट होगा। Let's see. Okay, अभी हम आ गए हैं जी ओवरसीज सेंट्रल का रिंग रोड। इसके बारे से मैंने पहले वीडियोस पोस्ट की हुई हैं ओवरसीज सेंट्रल की, मैंने एक दो वीडियोस ऐसी पोस्ट की थी जिसमें मैंने वॉइस ओवर नहीं दिया था, तो लेकिन ये था कि इस रूट का आपको आइडिया मिल जाता है। बहरहाल I guess ये हम ब्लॉक ई के सामने से निकले हैं। ओके, अब आगे चलते हैं जी। यहाँ पे काफ़ी आगे तक एक्सटेंशन होगी काम की, नहीं पहले प्रीवियसली जब हम आए थे यहाँ पे ऑफिसेज के लिए प्रॉपर एरिया रिजर्व कर दिया गया है। बाद में देखेंगे यहाँ पे ऑफिसेज बनाए गए हैं कि नहीं। इन एनी केस डेवलपमेंट की पेस काफ़ी तेज़ हो गई है। आपको जो प्रॉपर सीवरेज के पाइप नज़र आते हैं इस पूरे ब्लॉक में डिफरेंट जगह पड़े हुए, यानी कि जहाँ जहाँ से मेन रोड सोसाइटी का मेरा पहला फोकस ये है कि ओवरसीज सेंट्रल के सबसे पहले मेन रोड जो होंगे या जो रोड्स होंगे उनको कंप्लीट किया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट किया जाए। इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट करने का फ़ायदा ये होगा कि किसी भी ब्लॉक में एक्सेस लेने के लिए जब आसानी होती है, जो लैंड रॉ लैंड है उसकी डेवलपमेंट साइड वाइज चलती रहती है, बट जो इंफ्रास्ट्रक्चर की जो डेवलपमेंट होती है सबसे कोर चीज़ होती है, यानी कि जो कटिंग फिलिंग प्लॉट की है वो तो एक प्रॉपरली वो जगह जहाँ पे प्लॉट ने घर ने बनना है, लेकिन उस घर तक बन जो बने हुए घर तक पहुँचने के लिए जो रोड होता है उसका बनना ज़रूरी होता है। तो मेरे ख्याल है सोसाइटी ने पहले उन्हीं रोड पे फोकस किया हुआ है। तो ओवरसीज़ सेंट्रल के अंदर ये आगे जो मजीद आपको ऑफिस नज़र आ रहे हैं ये पहले यहाँ एग्जिस्ट नहीं करते थे।
एग्जिस्ट करते हैं तो शायद मैं यहाँ पे ना आ सका हूँ, तो मुझे नहीं आइडिया, या शायद मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ। ओके, यहाँ मैं साथ में कुछ ड्रोन की फुटेज ऐड कर दूंगा ताकि आप लोगों को आइडिया मिल सके कि राइट साइड पे जो मोटरवे एम टू है कि कितना इससे क्लोजेस्ट ब्लॉक में है। यानी मैं मोटरवे के बिल्कुल साथ एडजेसेंट हूँ। यहाँ पे शायद आपको मैं कैमरा की मदद से ना दिखा पाऊँ, मैं ड्रोन की फुटेज ऐड कर दूंगा ताकि आपको उसमें प्रॉपर आइडिया मिल सके। अभी मैं I guess block B या ए के सामने आ गया हूँ। मेरे लेफ्ट साइड पे ब्लॉक ए या ब्लॉक बी है, जिनकी लैंड की कटिंग जो है प्रॉपरली मुकम्मल तो नहीं खैर, लेकिन सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मुकम्मल हो चुकी है और मज़ीद इसमें काम अभी है वो हो रहा है। और इस साइड पे प्रॉपरली सोसाइटी का जो कैंप ऑफिस है जो मोटरवे के बिल्कुल साथ एडजस्टेंट है। अगर मैं इस तरह से आपको दिखाऊँ, ये सामने से देखें अगर आप, तो आपको मोटरवे पे जो व्हीकल्स मूव कर रहे हैं वो आपको क्लियरली विजिबल है कि यहाँ से मोटरवे की एक्सेस कितनी करीब है। और ये सारा एरिया जितना आपको नज़र आ रहा है, इनफैक्ट जो इसके दूसरी तरफ है, मैं ड्रोन की फुटेज ऐड करता हूँ उसमें दूसरी तरफ जो एरिया इसमें आता है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा हद तक ब्राउनिंग हुई है और वहाँ पे भी आपको एफ डी एच की ब्रांडिंग के साथ रूम्स बने हुए नज़र आते हैं। तो ये ओवरसीज़ सेंट्रल में एक्सेस लेने का आज की डेट का ये रास्ता है। अगर आप इंडिविजुअली अपने ओन पे आना चाहें, अपने प्लॉट को देखने, अगर आपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हुई है और आप फिजिकली आके देखना चाहें तो आप इसको आके देख भी सकते हैं। इस रोड की या इस एरिया की स्पेसिफिकली ख़ास बात यह है, अगर आपका या आपके फैमिली मेम्बर या किसी यार दोस्त का या किसी का भी जानने वाले का प्लॉट है, मैं आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, रिक्वेस्ट करूँगा इस प्रॉपर्टी को सेल ना करें। ये अपने बच्चों के लिए रख दें या किसी भी पर्पज़ के लिए रख दें, लेकिन ये आप इस प्रॉपर्टी को कंसिडर करें फॉर एंड टर्म इन्वेस्टमेंट, यानी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। इस प्रॉपर्टी को अगर आप मेंटेन करते हैं, मार्क माय वर्ड्स कि ये प्रॉपर्टी आपको शायद थाउजेंड टाइम्स या मे बी इससे ज़्यादा आपको अच्छा अच्छा थाउजेंड परसेंट या ट्वेल्व हंड्रेड परसेंट या टू थाउजेंड परसेंट में भी इतना रिटर्न दे। रीज़न इसकी ये है कि आज यहाँ पे आपको कनाल का प्लॉट मिलता है सिक्सटी टू लाख रुपीज़ का, ओन वगैरह उसके ऊपर जो अठारह बीस लाख जो भी ओन चल रहा है उसके ऊपर आप मिला के तकरीबन आपको एट मिलियन का आपको आज कनाल का प्लॉट पड़ता है। जब इंटरचेंज प्रॉपरली ऑपरेशनल होगा और मोटरवे के बिल्कुल साथ एडजेसेंट प्रॉपर्टी होगी, आप पूरे पाकिस्तान में जाके कोई भी सोसाइटी में, किसी भी सोसाइटी में, बेशक वो कितने भी फारिग इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ क्यों ना हो, वहाँ पे आप जाके रेट चेक कर लें तो आपको ऐसी जगह पे जो लीस्ट रेट मिलते हैं वो पाँच छः करोड़ का प्लॉट मिलता है कनाल का, जिसकी एक्सेस बनती हो। मोटरवे पे एक्सेस तो बहुत बड़ी बात है। आप लाहौर में डी एच ए फेज़ एट में अगर आप जाते हैं, लाहौर से जो लोग वाकिफ़ हैं, आज जैसे ही आप रिंग रोड का इंटरचेंज उतरते हैं तो सामने जो कनाल के प्लॉट्स हैं डिफरेंट सेक्टर में, वी में है, एल में है, एक्स में है, डब्ल्यू में है, इन सेक्टर में जो कनाल के प्लॉट्स नज़र आते हैं ब्रॉडवे कमर्शियल के साथ, तो वहाँ पे आप प्राइसेस चेक कर लें, साढ़े पाँच छः करोड़ का प्लॉट आपको एवरेज मिलता है। तो ये एक ऐसी प्रॉपर्टी होगी जो आपकी मोटरवे की प्रीमिसेस में होगी, तो इस प्रॉपर्टी की वैल्यू ऑटोमेटिकली आपकी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा रिटर्न्स ला सकती है। तो आप उसको अपने अपना रिटायरमेंट प्लान, पेंशन प्लान या कोई भी इसको नाम दे लें, इस प्रॉपर्टी को अपने पास मेंटेन करें। So viewers, this was it from today. मैंने ट्राई किया कि मैं पूरे ओवरसीज़ ईस्ट से लेके, यानी गोल्फ कोर्स वाली साइड से लेके जो प्रॉपर एक्सेस रोड बनते हैं या जो डेवलपमेंट यहाँ पे है, अभी चूँकि रमज़ान का मंथ है और यहाँ पे इस तरह से डेवलपमेंट जिस तरह आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं उस तरह से डेवलपमेंट तो यहाँ पे साइट में मौजूद नहीं है, बट इन एनी केस काफ़ी हद तक डेवलपमेंट हुई है। तो जब यहाँ पे मज़ीद डेवलपमेंट होगी इंशाल्लाह तो मैं यहाँ पे विजिट टाइम टाइम करता रहता हूँ। होपफुली मैं आगे रमज़ान के बाद हर हफ्ते, अभी रमज़ान में चूँकि ये आई गेस मेरा पहला विजिट है, मैं रूटीन में नहीं आ सका यहाँ पे, तो मैं ट्राई करूँगा कि इसकी जितनी मैक्सिमम वीडियोस हों आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि आपको अपनी इन्वेस्टमेंट पे प्रॉपर फॉलोअप मिल सका मिल सके। आपने किसी भी सेल्स पार्टनर के थ्रू बुक किया हो, that is not my concern. आपने अपनी प्रॉपर्टी अगर बाय की हुई है तो डेफिनेटली आपको फॉलोअप करना आपका राइट है, आप ये डिज़र्व करते हैं। स्पेसिफिकली ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इतनी दूर से बैठ के पाकिस्तान के इस तरह के फाइनेंशियल हालात के बावजूद पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो definitely they deserve this. So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city, Lahore smart city में बुकिंग के हवाले से या रीसेल प्लॉट के हवाले से मालूमात कुछ भी चाहिए हो तो आप दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।